Hi guys, welcome to my channel Needle Girl. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही beautiful gorgeous party wear sleeves की डिज़ाइन सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए डिज़ाइन कार्ड ने मुझे स्टोन चेन या कप चेन कह सकते हैं आप, मुझे सेंड करी है। इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, बहुत शाइनी है, बिल्कुल जैसे मैंने इनकी वेबसाइट में देखा वैसे ही रिसीव्ड हुई है। पिक्चर में जैसे क्वालिटी दिखाई गई है बिल्कुल उसी क्वालिटी की प्रोडक्ट मुझे रिसीव्ड हुई है। डिज़ाइन कार्ड में ऐसे और भी रॉ मटेरियल आपको मिल जाएंगे like fabric, lace, border, stone, buttons, cutter, scissor, ये सब इनकी वेबसाइट में अवेलेबल है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, जाकर ज़रूर चेकआउट करें। और अगर आप मेरे code needle girl ten use करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिलेंगी। तो जाइए, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है, अभी जाकर आप चेकआउट कीजिए। इसे हम लोग साइड में रखते हैं। पहले हम लोग स्लीव्स को खोल लेंगे, इसके किनारे को हम लोग फोल्ड लगा लेंगे। ये देखिए हमारी फोल्डिंग हो गई है। तो कम से कम छः इंच की ये डिज़ाइन हम लोग रखेंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए ये चेन की ज़रूरत है, कप चेन, और हम लोग लेंगे फैब्रिक ग्लू। तो इसकी जो एम आर पी है वो सेवनटीन रुपीज़ है। इस तरीके से हम लोग चेन को रखने वाले हैं और ऐसे पूरे में हम लोग इस चेन को लगाएंगे और फिर यूँ ऐसे में लगाते हैं। इस तरीके से हम लोग नाप लेंगे, एडजस्ट कर लेते हैं इसको नाप कर, उतने तक हम लोग काट लेंगे। साइड के किनारे को आप थोड़ा छोड़ कर लगाएं। तो यहाँ तक देखिए, ये वाली हम लोग यहाँ तक लगाएंगे और इसे हम लोग सीज़र से कट कर लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर हम लोग फैब्रिक ग्लू को लगाएंगे इस तरीके से। इस तरीके से पकड़कर हमने इसके ऊपर चिपकाना है इस तरीके से। आपको नाप लेना है इस तरीके से और वहाँ तक आप कट कर लें। के बाद ग्लू लगाकर चिपका लेना है। ग्लू लगाकर उसे भी हम लोग चिपका लेंगे इस तरीके से। स्केल की हेल्प से छः इंच तक एक निशान खींच ले ताकि आपको डिज़ाइन बनाने में इजी रहे। फैब्रिक ग्लू से चिपका देंगे। फैब्रिक ग्लू से ये बहुत ही इजीली चिपक जाती है और ये उठेगी नहीं, वॉश के बाद भी ये नहीं उठती है। तो इसीलिए फैब्रिक ग्लू ही इस्तेमाल करें, दूसरी कोई ग्लू आपको इस्तेमाल नहीं करनी है। इसी तरीके से मैं बाकी सारी चेन भी लगा लेती हूँ। तो ये देखिए, इस तरफ हमारी पूरी चेन लग गई है। ये दोनों किनारे को मैंने छोड़कर रखा है क्योंकि यहाँ पर हमारी stitching होने वाली है। तो मैं सोच रही हूँ ऊपर भी मैं लगा दूँ ये चेन, एक्स्ट्रा जो है वो कट कर लूँगी और सेम इसी तरीके से नीचे भी लगा रही हूँ।
अब देखिए ये जो गैप है ये पौने इंच का गैप है। इनको मैं कट करके तीन बस स्टोन ले रही हूँ। पहले ग्लू को लगा लेना है और उसके ऊपर चिपका लेंगे हम लोग। तो ये देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लग गई है, अब थोड़ी सी बाकी है उसे भी मैं लगा लेती हूँ। तो ये देखिए हमारी पूरी चेन लग गई है, बस ये किनारे किनारे में थोड़ी सी रह गई है, उसे भी फिल कर लेंगे। अब देखिए आपको लेना है एक अगरबत्ती। अब इसके बीच में हम लोग कट करेंगे, तो इसके इसे cutwork डिज़ाइन कहते हैं। तो ये मैं अगरबत्ती ले रही हूँ, इसके मदद से हम लोग इसके बीच पर पूरे स्क्वायर में होल कर लेंगे। सोल्डरिंग आयरन मिलती है स्पेशली cutwork बनाने के लिए भी आप ख़रीद सकते हैं और उसके हेल्प से आप cutwork बना सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब हम लोग थोड़ा इसे पीछे से भी हम लोग इसे इस तरीके से क्या कहते हैं कट करेंगे, मतलब शेप दे देंगे पीछे से, ताकि ये सामने से ख़राब ना लगे। इसीलिए पीछे से भी आप थोड़ा सा इसे इस तरीके से चला देना है <laughs> जो भी हो। इतनी अच्छी से कितनी फिनिशिंग से हमारी cutwork बन गई है। सेम इसी तरीके से अब दूसरे वाले भी करते हैं। गाइस हमारी पूरी cutwork बन गई है, देखिए। अब हम लोग इसे फोल्ड कर लेंगे और जैसे हम लोग स्लीव्स की जो फिटिंग की सिलाई लगाते हैं उसी तरीके से स्लीव्स की सिलाई हम लोग लगा लेते हैं। जब यहाँ पर आएंगे आप तो आपको मशीन नहीं चलाना है, क्योंकि स्टोन में कभी भी स्टोन में निडल अगर जाएगी तो निडल टूट सकती है। आप घुमा व्हील को आप हाथ से घुमाएं और सिलाई को धीरे धीरे आगे बढ़ाना है इस तरीके से। मैंने गैप छोड़ी है stitching के लिए, लेकिन फिर भी थोड़ी थोड़ी सी स्टोन निडल के नीचे आ रही है, तो इसीलिए मैं हाथ से ही कर रही हूँ इस तरीके से। ज़रूर इसे लॉक कर ले ताकि ये खुले ना। देखिए गाइस कितनी प्यारी लग रही है हमारी ये डिज़ाइन। घर बैठे ही आप वेडिंग ड्रेस खुद अपनी बना सकते। ये बहुत ही खूबसूरत लग, मैं तो सोची थी ये मैं ईद में पहनूंगी, लेकिन सबका कपड़ा बनाते बनाते मेरा ही नहीं बना, टाइम बिल्कुल भी नहीं था। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन पे क्लिक कर दे ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।